Good morning students, fifth class आपने holiday assignment बनानी है, triangles की and साथ में triangles की types ड्रोग करनी है अगर आप चाते हो तो model बना लेना, अदरवाई स्क्रैब बुक पर ड्रोग कर लेना सबसे पहले हैं कि आपने triangles के बाले में पढ़ा हुआ है कि triangle क्या होती है, एक simple closed figure होती है और उसके तीन points होती है, उनको आपस में join कर देती हैं तो वो क्या बन जाती है, triangles बन जाती है जैसे ये triangle है, इसके तीन points है, A, B and C इसकी तीन sides है, A, B, B, C, या तो C ये लिख लो, या तो A, C लिख लो, कुछ भी और इसके तीन angles है, A, B and C angles क्या होती है, यहाँ पर, A angles हो गया, B B angles हो गया, C B angles हो गया अब यह जो triangle होती है, यह भी तीन parts में divide होती है triangles की तीन classifications बताई गई है, यह bases है, ठीक है equilateral triangle, isolatis triangle, skill and triangle equilateral triangle वो होती है, जिसकी सभी sides equal होती है अगर आप draw भी करते हैं, तो वो ऐसे draw करनी है कि उसकी सभी sides equal हो नीच चाहिए, clear सबसे पहले आपने triangle बनानी है, triangle बनाओंगे subscribe पे बनानी है, तो ठीक है, otherwise model पे बनाओंगे triangle, बीच में coloring भी करोगे, points भी दोगे, ठीक है triangle draw करने के बाद, आपने उसकी types लिखनी है, कि कितनी types की होती हैं, three types की होती है equilateral isolatious scale, अगर आप जैसे यहाँ पे types of triangle है, equilateral triangles बनाती हो, तो उसकी तीन sides जो है, equal होनी चाहिए, उसको कोई भी name दे देना, P, Q, R, M, N, O, कुछ भी देना चाहिए, लेकिन sides equal होनी चाहिए, अगर यहाँ पे seven है, यहाँ भी seven होनी चाहिए, यहाँ पे भी seven होनी चाहिए, equilateral वो ही होती है, जिसकी सभी sides क्या होती है, equal होती है, isolatious वो होती है, जिसकी two sides equal होती है, लेकिन एक equal होती है, ठीके, उसको वो होती है, isolatious triangle, means कि अगर आपने draw करनी है, तो उसकी two sides, जो है, वो equal āएंगी, और एक नहीं आएंगी, जैसे यहाँ पे triangles बनाए है, isolatious triangle, यह जो दोनो sides है, वो six centimeter, six centimeter की है, जैसे यहाँ पे है, यह जो है, वो दोनो six centimeter की है, लेकिन जो last वाली है, वो five centimeter की बनी है, तो मतलब इसकी दोनों साइट्स इक्वल आई है, एक नहीं आई है, तो ये कौन सी ट्राइंगल हुई? आइसोलेसिस ट्राइंगल. थर्ड टाइप है सकेलन. सकेलन ये होती है कि स्कोई भी साइट्स ट्राइंगल की इक्वल में होती. जैसे यहाँ पे एक four है, यहाँ पे six है, यहाँ पे seven है, यह कोई भी sides जो है वो equal नहीं है, तो उसको हम क्या बोलते हैं कि यह कौन सी triangle है, यह skill and triangle है, तो यह आपने holiday assignment बनानी है, अगर आप model बनाते हैं तो पहले यहाँ पे triangle की cutting करोगे, फिर उसके जो तीन sides है, उनकी भी cutting कर अधरवाइस वहाँ पे अच्छे से neat and clean draw करोगे, बीच में coloring करोगे, और साथ में अपना name जो है वो लास पे निखोगी, ठीके, तो यह आपका model है, साथ में आपने six chapter जो है, वो test का prepare करना है, छुट्टियों के बाद, आपका आते ही उस chapter का full का test होगा, so thank you so much, have a nice day.